यूपी के फतेहपुर के Ramwan station यार्ड में मालगाड़ी डिरेल हो गई है। बताया जा रहा है कि मालगाड़ी कानपुर से पंडित दीनदयाल उपाध्याय स्टेशन की ओर जा रही थी। जानकारी के मुताबिक मालगाड़ी के उनतीस डिब्बे डिरेल हो गए हैं। इस हादसे के बाद दिल्ली हावड़ा रूट बाधित हो गया है। इस बीच कानपुर और प्रयागराज स्टेशनों से एक्सीडेंट रिलीफ ट्रेन रवाना कर दी गई हैं। फिलहाल अभी तक हादसे की वजह का पता नहीं चल सका है। रेलवे के आला अधिकारी भी मौके के लिए रवाना हो गए हैं। CPRO North Central Railway Himanshu Shekhar Upadhyay ने यह जानकारी दी। रेलवे अधिकारियों के साथ तकनीकी टीम भी पहुंच गई है और राहत कार्य शुरू कर दिया गया है। वहीं ट्रैक क्षतिग्रस्त होने से रेल रूट पर ट्रेनों का आवागमन बंद हो गया है। प्रयागराज और कानपुर की तरफ से आने वाली ट्रेनों को रोक दिया गया है। जानकारी के मुताबिक रविवार की सुबह करीब साढ़े दस बजे Ramwan station के पास से मालगाड़ी गुजर रही थी। कुछ देर चलने के बाद मालगाड़ी के उनतीस डिब्बे पटरी से उतर गए और पूरा ट्रैक क्षतिग्रस्त हो गया। डिब्बे एक दूसरे से टकराते हुए आसपास के ट्रैक पर पहुंच गए। इस हादसे में रेल लाइन के स्लीपर और पटरियां उखड़ गई हैं। रेलवे अधिकारियों के मुताबिक छह से सात घंटे में रेल रूट बहाल होने की उम्मीद है। एनसीआर रेलवे के पीआरओ अमित मालवीय ने बताया कि हादसा दस बजकर तीस मिनट पर हुआ है। अभी अप और डाउन लाइन बंद है। वंदे भारत समेत 20 ट्रेन फंसी हुई हैं। रेलवे ट्रैक पर ट्रेनों का संचालन शुरू करने का काम किया जा रहा है।
inkhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन।